नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो Sastra Sanatan Gyan चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप श्री विष्णु के भक्त हैं तो इस वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें ताकि श्री विष्णु आपकी हर एक मुराद को पूरा करेंगे। तो वीडियो को अभी के अभी शेयर जरूर कर दे, साथ ही साथ एक लाइक तो जरूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय भोलेनाथ। नमस्कार प्रिय भक्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। प्रिय दर्शकों, आज का प्रसंग है माता पार्वती ने भगवान शिव से पूछा चार प्रश्न। पहला, मांसाहार पुण्य है या पाप? दूसरा प्रश्न, कौन सी भूल के कारण बड़ा से बड़ा पुण्य नष्ट हो जाता है? और तीसरा प्रश्न, संसार में सबसे बड़ी भूख क्या है? चौथा प्रश्न, वह कौन सी चीज है जिसकी प्रतीक्षा जितनी करो वह उतनी ही बड़ी हो जाती है? तो प्रिय भक्तों, करो भगवान शिव ने माता पार्वती के मन में उठे प्रश्नों का समाधान कैसे किया, सुनेंगे आज के इस बड़े ही दुर्लभ कथा में। कहा जाता है कि माता पार्वती के प्रश्न लोक कल्याण के हित से पूछे गए हैं, इसीलिए जो भी इस कथा को प्रसन्न चित्त मन से सुनता है उसे अपने जीवन में सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। मनुष्य माया रूपी भवसागर से पार हो जाता है, जीवन सुखमय और सरल हो जाता है। घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, हाथी के द्वार खुलते हैं। तो ऐसे में आप इस कथा को पूरा और प्रसन्नचित मन से सुने। तो आइए चलिए सुनते हैं आज की यह पुण्य फलदायी कथा। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यह कथा। एक समय की बात है, भगवान शिव अपने घरों को कथा सुना रहे थे, तभी माता पार्वती वहां जाती है और बड़े ही प्रेम से शिव जी के चरणों में पुष्प अर्पित करते हैं, उनकी बटना करती है। भगवान शिव की पूजा अर्चना करने के बाद वहां देवी पार्वती भोजन की व्यवस्था हेतु जाने लगती है। उन्हें जाते देखकर महादेवी ने कहा कि उमा खेलती है, आज आपके मन में कोई प्रश्न नहीं आ रहा है, यदि कोई प्रश्न है तो पूछिए। तब देवी पार्वती ने महाद्वीप से कहा, हे प्रभु, हे नाथ, आप तो समस्त घरों को कथा सुना रहे हैं, तो ऐसे में मैं आपसे कुछ कैसे कहूँ। माता पार्वती की बातों को सुनकर शिव जी ने सभी घरों को वहां से जाने को कहा था। उन्होंने एकांत की मांग की समस्त गरोठ के चले जाने के बाद भगवान शिव ने उनके मन में क्या प्रश्न चल रहा है बताने को कहा। तब देवी पार्वती भोलेनाथ के समीप बैठते हुए कहा, हे देव के प्रभु, मैंने आज पृथ्वी पर जो भी देखा उससे मेरे मन में चार प्रश्न उत्पन्न हुए हैं। इन प्रश्नों के उत्तर देने की कृपा करे। तब शिवजी ने कहा, हे देवी, आपके मन में जो प्रश्न उठे हैं।
मैं उसका उत्तर दे कि आपको संतुष्ट करने का प्रयास करूंगा। आपका प्रश्न क्या है? आप अपना प्रश्न पूछे। तब देवी पार्वती ने कहा, हे देवाधिदेव महादेव, मेरा पहला प्रश्न है, मांसाहार उन्हें है या पाप? और मेरा दूसरा प्रश्न है, कौन सी छोटी सी भूल के कारण बड़ा से बड़ा पुण्य नष्ट हो जाता है? और तीसरा प्रश्न, संसार में सबसे बड़ी भूख क्या है? और चौथा प्रश्न, वह कौन सी चीज है जिसकी प्रतीक्षा जितनी करो वह बढ़ती ही जाती है? भगवान शिव ने कहा, हे देवी, इसके लिए मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा है, तो उसे ध्यानपूर्वक सुनिएगा। तब देवी पार्वती ने कहा, हे नाथ, आप कथा का आरंभ करें, मेरा चित्त कथा में ही लगा रहेगा कि प्रभु आप कथा का शुरुआत करें। तब भगवान शिव जी कथा को प्रारंभ किया और कहना शुरू किया। वह कथा इस प्रकार है। सुशीला नामक स्त्री ब्रज क्षेत्र के एक गांव में रहती थी। वह अपने पति से अत्यंत प्रेम करती थी और उसका जीवन पति के प्रति समर्पित था। भोर उसके चरण स्पर्श करके उसका दिन आरंभ होता और रात उसके चरण दबाते समय समाप्त होती। पति दरअसल के बिना वह अन्न तो क्या जल भी ग्रहण नहीं करती। वह अपने गांव में ही नहीं संपूर्ण ब्रज क्षेत्र में पतिव्रता के रूप में जानी जाती थी। ही पार्वती जब भी पतिव्रता स्त्री की बात निकलती तो सुशीला का नाम महिमा मडल किया जाता। सुशीला को भी यह बात ज्ञात थी और वह भी इसके लिए प्रसन्न थी। वह जानती थी कि मेरे बारे में बधाई होती है। एक बार वह अपनी सहेली के घर गई। वहां पहुंचकर उसने देखा कि उसकी सहेली घर में तरह तरह के व्यंजन बनाए हुए थी। उन व्यंजनों की खुशबू पूरे घर में फैल रही थी। सुशीला ने अपनी सहेली से पूछा, सखी क्या बात है, आज कोई विशेष आयोजन है क्या? सहेली बोली, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सुशीला ने कहा, तो अवश्य ही तुमने अपने पति के लिए बनाए होगे। सहेली बोली, नहीं, वो तो परदेश गए हुए हैं, ये सब तो मैं अपने लिए बनाई हूँ। यह सुनकर सुशीला चकित रह गई। बोली, सखी कई ऐसी स्त्री हो तो तुम्हारा पति प्रदेश में है और तुम उनकी अनुपस्थिति में ऐसे व्यंजन पकाकर खा रही हो। पतिव्रता स्त्री को तो पति के दर्शन किए बिना जन तक ग्रहण नहीं करना चाहिए। मुझे ही देख लो, मैं जब तक उनका मुख नहीं देख लेती हूँ अन्न जल ग्रहण नहीं करती। इस बात पर सहेली तुनक कर बोली, सुशीला बहन, यदि पति के न होने पर मैं व्यंजन खा रहे हैं, इसका अर्थ कदापि नहीं कि मैं उनसे प्रेम नहीं करती। मैं उनके सामने भी खुश रहती हूँ, खाती पीती हूँ और उनके पीछे भी व्यर्थ का ढकोसला मुझे नहीं होता, और नहीं मेरे पति चाहते हैं कि मैं उनके सामने ढकोसला मानो, वे मुझे स्वस्थ देखना चाहिए।
और कहते हैं, मैं इसीलिए तो कमाता हूँ ताकि तुम भूखी रहो। हम एक दूसरे से प्रेम करती है और उसे जताने के लिए हमें अन्न जल त्याग करने की आवश्यकता नहीं है। हे पार्वती, इस प्रकार से उस सहेली ने जवाब दिया। सहेली का दो टूक उत्तर सुनकर सुशीला को बुरा लगा। वह प्रतिकार किए बिना रह ना सकी और बोली, तुम्हारे अनुसार जो सही है वह करो, किंतु मैं कहूंगी कि यह प्रतिबता धर्म नहीं है। शास्त्रों के अनुसार पतिव्रता स्त्री को पति का मुख देखे बिना, उनके खाए बिना अन्न जल ग्रहण नहीं करना चाहिए। इसके बाद वह अपने घर चली गई। घर आकर उसने सारी बात अपने पति को बताई और पूछा कि बताओ, क्या मैं गलत हूँ? पति सुशीला की अपने प्रति कर्तव्य परायणता और प्रेम से अभिभूत था, किंतु यह भी सोचा करता था कि आरती के दर्शन बिना अन्न जल ग्रहण न करना व्यावहारिक नहीं है। यदि पति एक माह के लिए कहीं चले जाए तो बिना अन्न जल के स्त्री जीवित कैसे रहेगी? इसीलिए उसे लगता है कि कहीं सुशीला का यह व्यवहार मात्र धूम तो नहीं। उस दिन उसने निश्चय किया कि वह सुशीला का परीक्षा लेगा। इसके बाद वह सुशीला पर रखने लगा। कभी वह खेत से देर से लौटता तो कभी स्नान करने में विलंब करता, कभी परोसा हुआ भोजन छोड़कर काम का कोई बहाना करके घर से निकल जाता। सुशीला हर बार उसकी परीक्षा में खरी उतरी। एक दिन पति ने सुशीला से कहा, आज मेरा मन हुआ और खीर खाने का है, तुम झटपट दोनों व्यंजन तैयार करो, मैं खेत से आता है। कहकर वह घर से निकल गया। सुशीला हुए और खीर बनाने में जुट गई। जब वे और खीर तैयार हो गए तो उनकी खुशबू से सुशीला के मुंह में लार टपकने लगी, मगर उसका पति घर पर नहीं था, इसीलिए वह दरवाजे पर बैठकर उसकी प्रतीक्षा करने लगी। आधा दिन बीतने के बाद उसका पति आया तो उसने कहा, जल्दी से स्नान करके आएगी और खीर मैंने कब से तैयार कर रखी है। प्रिय भक्तोगण, तब माता पार्वती ने कहा, है प्रभु, तक क्या हुआ? शिवजी ने कहा, है पार्वती, पति सुशीला की परीक्षा लेने को आतुर था। वह बोला, तनिक मैं अपने मित्र के घर से होकर आता हूँ और यह कहा, अगर वह घर से चला गया। सुशीला का भूख से बुरा हाल था, मगर वह अपने पति को रोक न सकी। वह फिर उसकी प्रतीक्षा में बैठे। उसका पति शाम को आया तो सुशीला बोली, अब झटपट नहा लो, सुबह से पूरे और खीर बनाकर रखी हूँ, कब खाओगे? पति कुछ देर थका होने का बहाना करके आनाकानी करता रहा, किंतु सुशीला के बार बार जोर डालने पर वह लूटा बाल्टी और रस्सी लेकर कुएं पर स्नान करने चला गया। सुशीला प्रसन्न थी। तब उसे कोई और खीर खाने को मिलेगे। कुछ ही देर बाद उसे पति के पैरों की आहट सुनाई पड़ी और उसका हृदय हुए और खीर खाने के बारे में सोचकर प्रफुल्लित हो उठा। ह पार्वती, किंतु तभी घर की देहरी पर उसके पति का पैर फिसला और वह गिर पड़ा।
सुशीला दौड़कर उसके पास गई और उसे उठाने का प्रयास करने लगी। उसका पति चारों खाने चित था, उसकी आंखें फैल चुकी थी। कुछ ही देर में सुशीला को समझ में आ गया कि अब उसका पति नहीं रहा, उसकी मृत्यु हो गई। उसका हृदय द्रवित हो गया। वह दहाड़ मारकर होना चाहती थी। प्रिय भक्तों, भगवान शिव की यह बात सुनकर माता पार्वती सहन गई। उन्होंने कहा, हे प्रभु, बेचारी सुशीला के साथ तक क्या हुआ, आगे कहिए। भगवान शिव ने कहा, हे प्रिय, उसका हृदय द्रव हो गया, वह दहाड़ मारकर रोना चाहती थी। तभी उसे पूरे और खेर का ध्यान आया। उसे खाने के लिए वह सुबह से प्रतीक्षारत थी। उसने सोचा कि पति तो जीवित नहीं, रोने धोने से भी जीवित नहीं हो पाएंगे, पड़ोसी अवश्य जुट जाएंगे, फिर पूरे और खीर खाने का अवसर प्राप्त नहीं हो पाएगा। इसीलिए ऐसा करती हूँ कि पहले पूरे और खीर खा लेती हूँ, फिर रोना धोना करूँगी। यह विचार आते ही वह झटपट रसोई में गई और हुए खीर पुराने लगी। भर पेट बैठकर जल्दी जल्दी खाने लगी। पार्वती, उसका पति वास्तव में मरा नहीं था, बल्कि उसकी परीक्षा ले रहा था। वह चुपके चुपके सुशीला को देखता रहा। मन भरकर खाने के बाद सुशीला मुंह धोकर लबा घूघट उड़कर पति के सामने गई और उसे सीने से लगाकर दहाड़ मारकर रोने लगी। वह कहते चली जा रही थी, तुम तो चले गए पर धाम मैं यहाँ आसवन बहाती रह गई, तुम मुझे काहे गए छोड़कर। उसका पति कुछ देर तक उसका नाटक देखता रहा। फिर अगली बार जब सुशीला ने कहा, तुम तो चले गए पर धाम मुझे काहे को छोड़ गए, यहाँ तो पति ने उत्तर दिया, खीर पूरे खाकर दरकार मार्केट असून वह हाँ बैठी है, सब गुण जानो में तिहाड़। यह सुनकर सुशीला हक्की बक्की रह गई। उसे समझ में आ गया कि उसका पति जीवित है और मरने का नाटक कर रहा है। उसके बाद उसने लज्जा से सिर झुका लिया और सोचने लगी कि क्यों न मैंने अपनी जिह्वा पर नियंत्रण रखा कि तू अब उसके पतिधर्म की पोल खुल चुकी थी। हे पार्वती, उसी दिन के बाद से उसने कभी भी अपने पतिव्रता होने का ढोग नहीं बीता। प्रिय भक्तों भक्तोग्नों, यह कहने के बाद आगे सिर जी ने कहा, हे पार्वती, आपके तीन प्रश्नों का उत्तर इस कथा में है। आपका पहला प्रश्न, कौन सी भूल के कारण बड़ा से बड़ा पुण्य नष्ट हो जाता है? इसका उत्तर है, ढिढोरा पीटना। अगर मनुष्य कोई भी पुण्य करता है, छोटा से भी छोटा पुण्य करता है या फिर बड़ा से बड़ा पुण्य करता है, अगर वह मनुष्य उस बारे में ढिढोरा पीटता है, हर व्यक्ति को बताते फिरता है, तो उसका वह पुण्य नष्ट हो जाता है। चाहे व्यक्ति कितना भी जतन करे, यदि उसने बड़ा से बड़ा पुण्य किया है, उसने उस बारे में बढ़ चढ़कर किसी से ढिढोरा पीटा, अपनी भरपाई की, तो वह उसका पुण्य तत्पश्चात नष्ट हो जाता है।
उसे उसका कोई फल नहीं मिलता। आपके दोस्त हे पार्वती, आपका दूसरा प्रश्न संसार में सबसे बड़ी भूख क्या है? तो पार्वती, संसार में सबसे बड़ी भूख है भोजन। और आपका तीसरा प्रश्न, वह कौन सी चीज है जिसकी प्रतीक्षा जितनी करो वह उतनी ही बढ़ती जाती है? तो हे पार्वती, इसका उत्तर भी है भूख। इसकी प्रतीक्षा जितनी भी करो वह बढ़ती ही जाती है, जिस प्रकार सुशीला की भूख लगातार बढ़ती गई। माता पार्वती ने कहा, हे प्रभु, आपने तीन प्रश्नों का उत्तर दिया, आपके उत्तर सुनकर मैं संतुष्ट हूँ, लेकिन मेरा चौथा प्रश्न उसका उत्तर देने की कृपा करे। तब भगवान शिव ने कहा, हे पार्वती, इसके लिए आपको मैं एक कथा सुनाता हूँ जिसे आप बड़े ध्यान से सुनेगा। हे पार्वती, वह कथा इस प्रकार है। मेरी इस छोटी सी कथा सुनने के बाद तो ही उत्तर देना कि मांसाहार उन्हें है या पास। एक बार मगध में खाद्य सकट खड़ा हो गया तो अन्न का उत्पादन कम रहा। राजा को चिता हुई कि यदि इस समस्या का शीघ्र निदान नहीं किया गया तो संरक्षित अनाज को भी खत्म हो जाएगा और सकट भी हो जाएगा। तो सम्राट ने अपनी राज्यसभा में पूछा कि देश की खाद्य समस्या को सुलझाने के लिए सबसे सस्ती वस्तु क्या है। मंत्रीगण सोचने लगे, चावल, गेहूं, आलू इत्यादि इत्यादि पदार्थों को उगाने के लिए बहुत श्रम लगाना पड़ता है। वह तभी प्राप्त होते हैं जब प्रकृति का प्रकोप न हो। ऐसे में तो कुछ सस्ता हो ही नहीं सकता है। पार्वती, तभी शिकार का शौक रखने वाले एक मंत्री ने सोचा कि यही उत्तम अवसर है, क्यों न अधाधुध शिकार करने के लिए राजा की अनुमति ले लिया जाए। उसने सभा में कहा कि सबसे सस्ता खाद्य पदार्थ है मांस, इसके लिए धन खर्च भी नहीं है और पौष्टिक खाना भी मिलता है। सभी सामतों ने इस बात का समर्थन कर दिया, लेकिन राज्य के प्रधानमंत्री अभी तक चुप थे। सम्राट ने पूछा, प्रधानमंत्री आप चुप क्यों है? आपने कोई अनुमोदन नहीं किया, आपका क्या मत है? प्रधानमंत्री ने कहा, मैं यह नहीं मानता कि यह कथन सही है कि मांस सबसे सस्ता खाद्य पदार्थ है, फिर भी इस विषय पर मैं अपने विचार आपके सामने रखूंगा। प्रधानमंत्री उसी रात मांसाहार का प्रस्ताव रखने वाले सामत के घर पहुंचे। सामत ने इतनी देर रात प्रधानमंत्री को अपने घर आया देखा तो वह घबरा गया। किसी अनिष्ट की आशंका से वह कांप गया। संध्या को महाराज बीमार हो गए, उनकी हालत बहुत खराब है। राजवैद्य ने कहा है कि किसी शक्तिशाली देश का दो तोला मांस मिल जाए तो राजा के प्राण बचाए जा सकते हैं। आप महाराज के सबसे विश्वासपात्र है, इसीलिए आपसे योग्य कौन होगा। इसके लिए आप जो भी मूल्य लेना चाहेंगे ले सकते हैं।
आप कहे तो इस काम के लिए मैं आपको एक लाख स्वर्ण मुद्राएं भी दे सकता हूँ, एक बड़ी जागीर भी आप मांग सकती है, बस आप अपनी इच्छा कहे मैं कतार से आपके हृदय को चीरकर बस दो तोला मांस निकाल लूगा। यह सुनकर सामत के चेहरे का रंग फीका पड़ गया। वह सोचने लगा कि जब वह जीवित ही नहीं रहेगा तो लाख स्वर्ण मुद्राओं से मैं क्या करूंगा, वह बड़ी जागीर भी किस काम की आएगी। झटपट अदर भागा और अपनी तिजोरी से एक लाख स्वर्ण मुद्राएं लेकर आया। मुद्राएं देखकर उसने प्रधानमंत्री के पैर पकड़ ली और गिड़गिड़ाते हुए बोला, श्रीमत, मैं आपकी एक लाख मुद्राओं में अपनी एक लाख मुद्रा और मिलाता है। इस पैसे से आप किसी और सामत की गाय का मांस खरीद ले, किंतु मुझे जाने थे। यह बात किसी को पता न चले, मैं आपसे आग्रह करता हूँ। प्रधानमंत्री जी यह समझ चुके थे। वह उसे थोड़ी और मानसिक पीड़ा देना चाहते थे। प्रधानमंत्री ने आगे कहा, सामत, आप शरीर से बलिष्ठ है, आपकी कद काठी महाराज से मिलती जुलती है, इसीलिए राजवैद्य ने खास तौर पर आपका ही नाम लिया है। आपके दांत से हमारे अच्छे राजा की जिंदगी पर सकती है। आप कहे तो मैं आपको प्रधानमंत्री का पद देने को तैयार हूँ और खुद आपका कर्मचारी बनकर रहूंगा, पर प्रजा से हमारे राजा को न छुए। हे पार्वती। सामतो तो फंसता हुआ दिख रहा था। उसने शरीर पर अग वस्त्र रखकर अपने जूते भी पहन ली। जैसे ही वह वहां से भागने वाला था, वह तुरंत प्रधानमंत्री के पैरों में लेट गया। उसने याचना की, प्रधानमंत्री, मैं इसके योग्य नहीं हूँ, जब प्राण ही नहीं रहेंगे तो प्रधानमंत्री पद का या राजा का सिंहासन भी मिल जाए तो मैं उसका क्या करूँगा। आप चाहे तो मेरा सब कुछ ले ले, पर मेरे प्रार्थना ले मैं अपना यह भवन और सारा धन को सौंपता हूँ, रातों रात राज्य से निकल जाऊंगा। इतना कहकर वह अपने घोड़े की ओर भागा और जैसे ही अपना घोड़ा उठाने लगा, आवाज आई, अभी अभी अपने पीछे तुम अपने परिवार को भी छोड़कर जा रहे हो। सामत बोला, मेरे प्राणों से प्रिय कुछ भी नहीं है, जब जीवन ही नहीं रहेगा तो कुटुंब का क्या करूंगा, जीवन रहा तो ऐसे ही सुखी रह लूंगा। इतना कहकर घोड़े पर छलांग लगाकर बैठ भी गया तो वह अभी चलने ही था कि प्रधानमंत्री ने घोड़े की लाख पकड़ ली। वह सामत से बोला, भागने की जरूरत नहीं है, आप आराम से घर में ही रहे, मैं किसी और का प्रयास करता। यह कहकर प्रधानमंत्री वहां से चले गए। प्रधानमंत्री के वहां से जाने पर सामत के अंदर कुछ जान आई, परंतु बेचैनी बनी रही, उसकी नींद खराब हो चुकी थी। मुद्राएं लेकर प्रधानमंत्री बारी बारी से सभी सामतों के घर पहुंचे और सभी ने राजा के लिए हृदय का दो तोला मांस माना, परंतु कोई भी राजी न हुआ। सबने अपने बचाव के लिए प्रधानमंत्री को लाख और पांच लाख मुद्राएं दे दी। इस प्रकार प्रधानमंत्री ने एक ही रात में करोड़ों मुद्राएं जमा कर ली। फिर सुबह होने से पहले ही अपने महल में पहुंच गया। अगले दिन राजसभा में सभी सामत समय से पहले पहुंच चुके थे। सभी यह जानना चाहते थे कि राजा स्वस्थ है या नहीं, लेकिन कोई भी किसी से भेद नहीं खुलता है। सबको राज बैड की तलाश थी, उनसे ही उन्हें कुछ सूचना मिल सकती थी। हे पार्वती, इधर प्रधानमंत्री ने सैनिकों को आज्ञा दे रखी थी कि जब तक महाराज राजसभा में न आए किसी भी सामत को भी महल से बाहर जाने की आज्ञा नहीं है। सभी सामतों ने देखा कहीं से भी राजा उन्हें अस्वस्थ नहीं लग रहे थे, उन्हें तो कुछ हुआ ही नहीं था। प्रधानमंत्री ने उनसे झूठ बोला। हर सामत के मन में यही विचार चल रहा था, पर कोई भी किसी और को कुछ बोल नहीं पा रहा था। तभी प्रधानमंत्री ने राजा के समक्ष एक करोड़ स्वर्ण मुद्राएं रखे। राजा ने पूछा, ये स्वर्ण मुद्राएं किसके लिए है और कहां से आए? प्रधानमंत्री ने कहा, दो तोले मांस के लिए इतनी धनराशि जुटाई है, पर मांस न मिला। अपनी जान बचाने के लिए सामतों ने यह मुद्रा दी है। अब आप ही विचार कीजिए, मांस कितना सस्ता है। राजा को यह बात समझ में आ गई और उन्होंने प्रजा को अतिरिक्त परिश्रम करने का निवेदन किया और राजा के अनाज भंडार से अनाज निकालकर श्रमिकों को दिया गया। उन्होंने उन्होंने पौष्टिक सब्जियों की खेती का तुरंत आदेश दिया। एक करोड़ स्वर्ण मुद्राएं इसी कार्य के लिए और श्रमिकों के कल्याण के लिए खर्च की गई। ऐसे साग सब्जी तेजी से होगी जिससे प्रजा का कल्याण ही हुआ और पुस्तिका भी मिली। कुछ समय बाद मौसम अनुकूल हुआ और खेती लहलहाने लगी। इस प्रकार राज से खाद्य संकट दूर हुआ है। देवी पार्वती, आपके चौथे प्रश्न का उत्तर है कि मांसाहार सरासर पाप है। जीवित जीवों को मारकर खा रहे हैं, उन्हें तो प्राण बचाने का अवसर भी नहीं मिलता। बर्बरता सिर्फ वही नहीं है जहां सिर्फ मानव का रक्त बहता है, बर्बरता उसे भी कही जाती है जहां स्वार्थ के लिए किसी जीव की हत्या की जाए। अत समय में जिंदगी भर के पापों के लिए जिंदगी भर को कम करने की कोशिश करते हैं, परंतु यह मनुष्य भूल जाते हैं कि जब वह जीवित उनके लिए काटा गया जीवित ही तड़पता रहा तो उनका श्राप इस जन्म में ही नहीं अगले जन्म तक भी साथ नहीं छोड़ेगा, वह पीछा करता ही रहेगा। किसी भी जीव को मारकर खाना सरासर पाप है। मनुष्य सभी योनियों से सर्वश्रेष्ठ है, उसे हर चीज का ज्ञान है। मनुष्य को कोई भी हक नहीं कि वह किसी जीव हिंसा करे, उसे मारे या उसे खाए। तो हे पार्वती, मैं आशा करता हूँ आपके चारों प्रश्नों का उत्तर आपको मिल चुका है, आप इससे संतुष्ट होगे। माता पार्वती ने कहा, है प्रभु, आपको कोटि कोटि धन्यवाद। आपके इन चारों उत्तर से मैं अति संतुष्ट हूँ, मेरा मन अति प्रसन्नचित्त है।
मुझे अपने प्रश्नों के उत्तर मिल गए हैं। प्रिय भक्तों गणों, इस प्रकार से माता पार्वती को अपने प्रश्नों के उत्तर मिलते हैं। प्रेम से बोलिए जय भोलेनाथ, जय माता पार्वती, ओम नमः शिवाय। उम्मीद है आपको यह कथा पसंद आई होगी तो कमेंट करके अवश्य बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री हरि विष्णु अवश्य लिखे। साथ ही चैनल Sastra Sanatan Gyan को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।